हाय एवरीवन, NavnitaKiRasoi में आप सभी का स्वागत है। खिचड़ी तो आपने कई तरह की खाई होंगी, पर आज हम बनाएंगे स्पेशल Punjabi chana daal Khichdi. आप इसे चना दाल pulao भी कह सकते हैं। जब भी कुछ हल्का और टेस्टी खाने का मन हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। खिचड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप चने की दाल। तो दाल को मैंने अच्छे से धोकर 3 से 4 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। और 1 कप बासमती राइस लेंगे, तो इसे भी मैंने धोकर आधे घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। दाल और चावल दोनों को हमने अलग अलग टाइम के लिए भिगो कर रखा है, क्योंकि दोनों के पकने का टाइम अलग है। इसके अलावा हमें चाहिए एक बड़े साइज की लंबी कटी हुई प्याज, 2 मीडियम साइज के कटे हुए टमाटर, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 3 लंबी कटी हुई हरी मिर्ची और 1 छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। और मसाले में हमें चाहिए 1 छोटा चम्मच जीरा, 4 पीस लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, 2 छोटी इलायची, 2 बड़ी इलायची, 1 तेज पत्ता, 10 से 12 पीस काली मिर्ची, क्वार्टर छोटा चम्मच हींग और 2 सूखी हुई लाल मिर्ची लेंगे। अब हम खिचड़ी बनाएंगे तो प्रेशर कुकर में 2 बड़े चम्मच देसी घी डालकर इसे गर्म करेंगे। खिचड़ी का टेस्ट घी में ही अच्छा आता है, पर आप चाहें तो इसकी जगह ऑयल भी ले सकते हैं। घी जब गर्म हो जाए तो इसमें जीरा और बाकी के सारे मसाले डालकर इन्हें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इस रेसिपी में बहुत ही कम मसालों का यूज किया जाता है, हल्दी, लाल मिर्ची वगैरह नहीं डाली जाती है। और अब हींग डालकर इसे भी कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें प्याज डालकर इसे ट्रांसलूसेंट यानी कि सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है। हरी मिर्ची को भी प्याज के साथ में फ्राई कर लेंगे, इससे घी में हरी मिर्ची का अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर इसे आधे मिनट के लिए और फ्राई करेंगे। इससे जो लहसुन की कच्ची स्मेल है वो निकल जाएगी। अब इसमें कटे हुए टमाटर और आधा छोटा चम्मच नमक डालकर इसे मिक्स करेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक कुक करेंगे। और नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाते हैं। टमाटर अच्छे से पक गए हैं और ये एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें स्पून की बैक साइड से प्रेस करके मैश कर लेंगे। टमाटर को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें चना दाल डालकर इसे मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे 1 से 1.5 मिनट तक भून लेंगे। चावल डालने के बाद हम इसे ठीक से मिक्स नहीं कर पाएंगे क्योंकि चावल काफ़ी सॉफ्ट हैं तो वो टूट जाएंगे। अब इसमें भीगे हुए चावल डालेंगे तो दाल और चावल दोनों का पानी हमने निकाल दिया था। मैं इसमें डाल रही हूँ 1.5 छोटा चम्मच नमक। तो नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि हम पहले भी डाल चुके हैं। और अब इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे तो चावल के बराबर और दाल का डबल यानी कि 2 कप पानी लेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे और इसे मीडियम हाई फ्लेम पर 2 व्हिसल आने तक कुक करेंगे। प्रेशर कुकर में 2 सीटी लग चुकी है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम खिचड़ी को चेक करेंगे। कुकर ठंडा हो गया है और इसका प्रेशर भी रिलीज हो गया है और खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है। इसे हम फोर्क की हेल्प से फ्लिप कर लेंगे क्योंकि इसके बॉटम में काफ़ी स्टीम है तो राइस ओवर कुक नहीं होंगे। और चना दाल भी अच्छे से गल गई है क्योंकि हमने इसे 3 से 4 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। और अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। खिचड़ी हमारी बहुत ही अच्छी बनी है, इसका एक एक दाना खिला हुआ है। तो जब भी कुछ हेल्दी और टेस्टी खाने को मन हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। और इसे गार्निश करेंगे थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिए से।
आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, या फिर किसी भी तरह के रायते के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और अगर आपको मेरे videos अच्छे लगते हैं तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाले हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।